रेगुलेट GST और टेक्स अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंज आप TDS, Income Tax, GST और अकाउंटिंग सॉफ्टियर और डी ट्रेल के साथ कॉम्प्लाइंस असानी से कर सकते हैं इन सॉफ्टियर के डेमो देखने के लिए आप हमें मुबाइल अंबर के साथ इमेल कर दीजिए taxil.gmail.com पर हलो फ्रेंज, अकाउंटिंग सॉफ्टियर और डी ट्रेल के साथ यूज करने के लिए डेट को एक्स्टेंट कर दिया गया है फ्रेंज, मिनिस्ट्रे अप कॉर्पेट अफेर के दवारा कंपनीज के लिए रूल 3 में अमेंडमेंट की गई थी और ये कहा गया था कि हर कंपनी को अकाउंटिंग सॉफ्टियर यूज करना है जिसमें के ओडिट ट्रेल का भी फीचर हो यानि कि हर ट्रांजेक्शन के लिए एडिट लोग मेंटेन हो कि बुक्स अफ अकाउंट में कब चेंज किया गया है किस दिन चेंज किया गया है और ये ओडिट ट्रेल डिसेबल नहीं किया जा सकता फ्रेंज, पहले ये 1st अप्रेल 2021 से मेंडेटरी किया गया था फ्रेंज, अब नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है 1st अप्रेल 2021 को जिसमें के बताया गया है कि रूल 3 सब रूल 1 के अंतरिकर जो प्रोविजों इंसर्ट की गई थी उसमें जहां पे डेट 1st अप्रेल 2021 दी गई थी अब उसे चेंज करके 1st अप्रेल 2022 कर दिया गया है इस परकार अब कंप्रेंज के लिए अकांटिंग सॉफ्ट्वेर विद ओडिट रेल मेंटेन करना ज़रूरी होगा 1st अप्रेल 2022 से इसी परकार फ्रेंज कंप्रेंज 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 के लिए रifullyफ के लिए इंसर्ट किया गया था जिसमें के दोरा अकांटिंग सॉफ्ट्वेर विदेन किया गया है और देत रेल के साथ यानिक एडिडिट लोग फीचर के साथ और कहीं ये future temper तो नहीं किया गया है और क्या company के दौरा statutory requirement के according record preserve किये गए है audit trail के इसके लिए reporting करनी थी Friends, अब companies audit and auditor second amendment rule 2021 notify किये गए है जिसमें के दूर 11 subclosure g के अंतरगत जहां पर world whether the company लिखा गया था वहाँ पर whether the company in respect of financial year commencing on or after 1st April 2022 कर दिया गया है यानि कि 1st April 2022 से auditor के लिए भी audit report में ये mention करना जरूरी होगा कि क्या company ने accounting software audit trail feature के साथ maintain किया है और इसकी reporting देनी होगी Friends, market में नय accounting software audit trail के लिए आ गया है आप यदिश का डेमो देखना चाते हैं तो हमें email कर दीजिए taxil.gmail.com पर उमीद करते हैं Friends आपके लिए यह news useful रही होगी कि पर लाइक कीजिए और अधिक से अधिक share कीजिए ताकि सभी लोगों तक जानकारी पहुँच पाए और वो Companies Act के अंतरिकत compliance कर पाएं आप हमें Telegram App CS Updacing Taxil पर जोइन कर सकते हैं थाके आप GST और Income Tax के regular update अपने mobile पर ही प्राप्त कर सकें